अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।
नमस्कार, आप देख रहे हैं प्रभासाक्षी और मैं हूं आपके साथ रेणु तिवारी। यह हमारा खास प्रोग्राम है Unchi Udaan, जिसमें आज हम आप लोगों को बताने जा रहे हैं कि अगर आपने संस्कृत में पढ़ाई की है तो आप कैसे अपना करियर बना सकते हैं। संस्कृत एक प्राचीन भाषा है जिसे भारत और आसपास के क्षेत्रों में व्यापक रूप से बोला जाता था। हालांकि आज बहुत कम लोग इसे मूल रूप से बोलते हैं। आज संस्कृत जानने या बोलने वाले लोग नहीं हैं, फिर भी उन लोगों के लिए नौकरी के लिए अवसर हैं जो संस्कृत भाषा बोलने और समझने में सक्षम हैं। यहाँ हम धाराप्रवाह संस्कृत बोलने वाले लोगों के लिए और जो छात्र इस विषय में रुचि रखते हैं उनके लिए संस्कृत भाषा में कोर्स और कई अलग-अलग तरह के करियर ऑप्शन के बारे में बात कर रहे हैं। संस्कृत भाषा की जानकारी होने वाले स्टूडेंट्स जॉब के कई अवसर उन्हें मिलते हैं और उन्हें नौकरी की तलाश में दर-दर भटकना नहीं पड़ता है। सबसे पहले हम बात करते हैं कोर्स व एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। संस्कृत भाषा में ग्रेजुएशन करने के लिए किसी भी मान्यता प्राप्त स्कूल या संस्थान से बारहवीं की परीक्षा संस्कृत विषय में 50% मार्क्स के साथ पास करनी अनिवार्य है। इसके बाद किसी भी कॉलेज या संस्था में ग्रेजुएशन में एडमिशन लिया जा सकता है। इन कॉलेज में स्टूडेंट को संस्कृत विषय में स्पेशलाइजेशन के साथ बैचलर ऑफ आर्ट और अन्य डिप्लोमा कोर्सेज ऑफर किए जाते हैं। संस्कृत सब्जेक्ट को विशेष रूप से बहुत अच्छा माना जाता है और इसे तीन साल की अवधि में ग्रेजुएशन के साथ किया जा सकता है। वहीं संस्कृत भाषा में एक साल का डिप्लोमा भी लिया जा सकता है। संस्कृत में मास्टर ऑफ आर्ट संस्कृत भी किया जा सकता है। इस कोर्स की जो ड्यूरेशन होती है वो दो साल होती है। संस्कृत विषय में गहन शोध करने वाले पीएचडी भी कर सकते हैं और डॉक्टरेट की उपाधि ले सकते हैं। संस्कृत कोर्स की स्टडी करने के लिए भारत में कई बेस्ट कॉलेज हैं, जैसे कि दिल्ली में लेडी श्रीराम कॉलेज, संस्कृत विभाग पाली प्राकृतिक भारतीय अध्ययन संकाय कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय भी है। केंद्रीय भारतीय भाषा संस्थान मानस गंगोत्री मैसूर में है। संस्कृत विभाग केरल विश्वविद्यालय भी संस्कृत लिए काफ़ी फेमस है। गवर्नमेंट संस्कृत कॉलेज कलकत्ता में स्थित है। संस्कृत का अध्ययन करियर की अपार संभावनाओं को खोल सकता है। अब आपको बताते हैं करियर के ऑप्शंस के बारे में।
एकेडमिक सबसे ज़्यादा पॉपुलर करियर ऑप्शन में से एक है। भारत के अधिकांश स्कूल संस्कृत को वैकल्पिक भाषा के रूप में पेश करते हैं और आप संस्कृत के शिक्षक बन सकते हैं। आप कॉलेज में संस्कृत भी पढ़ा सकते हैं। इसके अलावा संस्कृत भाषा में विभिन्न शोध विकल्प के रूप में उपलब्ध हैं। संस्कृत कोर्स न केवल लैंग्वेज सिखाती है बल्कि ज्ञान का विशाल खजाना भी शामिल करते हैं जो इस भाषा में लिखा होता है। इसलिए आप योग, वास्तुशास्त्र, काव्य, भारतीय नाटक, वैदिक अध्ययन, ज्योतिष और आयुर्वेद जैसे विषयों के विशेषज्ञ हो जाते हैं। इन क्षेत्रों में अनुसंधान के साथ साथ नौकरियों का विशाल दायरा है और यहाँ पर आप नौकरियाँ कर सकते हैं और खुद का बिजनेस भी खोल सकते हैं। सबसे प्रतिष्ठित कॉलेज में से कुछ संस्कृत कोर्सेज में प्राचीन भारतीय संस्कृति का इतिहास, दार्शनिक और धार्मिक परंपराओं, अर्थशास्त्र, सौंदर्य शास्त्र आदि जैसे इंडोलॉजी के विभिन्न पहलू शामिल हैं। यहाँ से कोर्स कर आप संग्रहालयों, पुस्तकालय और पुरातत्व से संबंधित क्षेत्र और प्राचीन दस्तावेजों के अनुवादक के तौर पर भी जॉब कर सकते हैं। इसके अलावा और भी विश्वविद्यालयों में एंशिएंट और फॉरेन लैंग्वेज प्रोफेसर के तौर पर भी आप नौकरी पा सकते हैं। तो ये कुल आपको मैंने बताया कि क्या करियर ऑप्शन है अगर आपने संस्कृत में पढ़ाई की है। अगर आपने पढ़ाई की है तो आप इन क्षेत्रों में अपना भविष्य बना सकते हैं। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहें प्रभासाक्षी के साथ। नमस्कार।